एक पल के लिए चलो मान लेते हैं कि भाग्य में लिखा हुआ फैसला नहीं बदलता, लेकिन दोस्तों आप कोई फैसला तो लेकर के देखिए, क्या पता आपका भाग्य ही बदल जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य वासुदेव मिश्रा आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज चर्चा होगी ग्रहों के सम्राट सूर्य महाराज के rashi parivartan प्रभाव की। जी हाँ दोस्तों, 15 January 2024 प्रातः तीन बज के पाँच मिनट पर भुवन भास्कर सूर्य अपनी वर्तमान अग्नि तत्वीय राशि धनु राशि को छोड़ करके अपने शत्रु शनिदेव की साधारण राशि मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां की वह 13 फरवरी 2024 की दोपहर तक रहेंगे और इसके पश्चात rashi parivartan करके कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ऐसे में मेष राशि के जातकों के लिए यानी कि आप लोगों के लिए सूर्य का यह गोचर आपके जीवन में क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है, क्या कुछ दे करके जाएंगे, किन किन क्षेत्रों में विशेष तौर पर सफलता की प्राप्ति होगी, तो वहीं किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है और सम्राट सूर्य के इस गोचर प्रभाव को और ज़्यादा श्रेष्ठ बनाने के लिए आपको कौन सा उपाय करना चाहिए, इन सभी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर आज के इस कार्यक्रम में आपको मिलने वाला है। इसलिए अगर आप भी एक मेष राशि के जातक हैं तो कार्यक्रम को ध्यानपूर्वक अंत तक देखने का प्रयास कीजिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के अंदर आपको व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, जहां से आप व्हाट्सअप करके अपनी जन्म कुंडली का विस्तार पूर्वक विश्लेषण करवा सकते हैं। तो दोस्तों, कौन है सूर्य? हमारी आत्मा के कारक हैं सूर्य। पिता, शासन प्रशासन, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा और सफलता, इन सभी चीज़ों के कारक ग्रह सूर्य महाराज ही होते हैं। इसलिए इनका गोचर हर किसी के लिए महत्वपूर्ण बन जाता है। जी हाँ, जन्म कुंडली में भुवन भास्कर सूर्य का बलवान होना अपने आप में ही पूरी कुंडली को मजबूती प्रदान कर देता है। क्यों? क्योंकि सूर्यदेव बलवान होकर के व्यक्ति को उसके जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्रदान करते हैं। वह व्यक्ति अपनी मेहनत, अपने पराक्रम, अपनी ऊर्जा शक्ति और अपने भाग्य के बदौलत सभी प्रकार की सुख सुविधाओं को हासिल कर लेता है। ऐसे जातकों के जीवन में किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती। ऐसे लोगों का जो व्यक्तित्व होता है वह हमेशा सूर्य के समान प्रकाशमान होता है। चारों तरफ से इन्हें प्रतिष्ठा, मान सम्मान और प्रसिद्धि की प्राप्ति होती है। ठीक इसके विपरीत जब सूर्यदेव पीड़ित हो जाते हैं, कमज़ोर पड़ जाते हैं, तो सबसे पहले तो जातक के जीवन को बहुत ज़्यादा संघर्षशील बना देते हैं। जातक मेहनत बहुत करता है, लेकिन उसे किसी भी फील्ड में कोई विशेष सफलता की प्राप्ति नहीं हो पाती। वह व्यक्ति धीरे धीरे करके अवसादग्रस्त होता चला जाता है और एक समय ऐसा आता है जब वह पूरी तरह से निराश और हताश होकर के अपने आप को कमज़ोर मानने लगता है। इसके साथ ही सूर्यदेव के कमज़ोर होने से जीवन में आने वाली समस्याओं का समाधान दिखाई नहीं देता, क्योंकि सूर्य प्रकाश है और समाधान भी प्रकाश ही है। इसलिए जीवन में जितने भी समस्याएं आती हैं उन तमाम प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए सूर्य का बलवान होना आवश्यक है। सूर्य देव के बिना आप किसी भी क्षेत्र में सफलता, मान सम्मान और प्रसिद्धि की कल्पना नहीं कर सकते। इसके साथ ही सूर्यदेव जब पीड़ित होते हैं तो यह हड्डियों से संबंधित परेशानी दे देते हैं, नेत्रजन्य पीड़ा देते हैं, शासन प्रशासन से परेशानी, पिता के साथ भी वैचारिक मतभेद होता रहता है। इसलिए चाहे जन्म कुंडली हो या फिर गोचर कुंडली, सूर्यदेव का बलवान होना अपने आप में सर्वश्रेष्ठ परिणाम प्रदान करने वाला होता है। वैसे तो सूर्य महाराज का जो rashi parivartan होता है वह हर तीस दिन में हो जाता है, इसलिए हर महीने सूर्यदेव rashi parivartan करते हैं, जिसे हम snkranti के नाम से जानते हैं। लेकिन दोस्तों जब बात आती है मकर संक्रांति की तो फिर यह थोड़ा ज़्यादा ही महत्वपूर्ण और विशेष बन जाता है। क्यों? क्योंकि इस समय पहले तो सूर्य इस राशि में आते ही उत्तरायण होते हैं और दूसरा सूर्यदेव इस राशि में आने से पहले देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि धनु राशि में गोचर करते हैं। गुरु के घर में सूर्य महाराज एक शिष्य के समान एकांतवास में गुरु से ज्ञान ग्रहण करते हैं और जब धनु राशि से निकलते हैं तो उन्हें बृहस्पति देवगुरु के द्वारा विशेष आशीर्वाद और शक्ति की प्राप्ति होती है। फलतः मकर राशि में प्रवेश करते ही वह बेहद ही ज़्यादा प्रभावशाली और शक्तिशाली होकर के अपनी प्रजा के बीच में आप समझ सकते हैं उस शक्ति का बंटवारा करने लगते हैं। इसलिए सूर्य महाराज का जो मकर संक्रांति होता है वह बेहद ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। वैसे देखा जाए तो सूर्यदेव यहाँ पर सिर्फ तीस दिन ही रहते हैं, लेकिन इन तीस दिनों में इनका जो प्रभाव होता है वह काफ़ी अद्भुत देखने को मिलता है। तो दोस्तों देखिए, मूल रूप से आप लोगों के लिए, मेष राशि वालों के लिए सूर्यदेव अभी आपकी कुंडली के नवम भाव में गोचर कर रहे हैं। पंद्रह तारीख को नवम भाव से निकल करके दसम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। क्यों? क्योंकि दसम भाव में ही मकर राशि आती है। यहाँ पर दसम भाव में सूर्य को दिग्बल प्राप्त हो जाता है। परिणाम स्वरूप यह परिवर्तन आपके लिए अत्यंत ही श्रेष्ठ और अद्भुत परिणाम देने वाला साबित होगा। सबसे पहले तो आपके कार्य क्षेत्र में आपको विशेष अवसर और सफलता की प्राप्ति होने वाली है।
जी हाँ, इस समय कार्य क्षेत्र में आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए, तरक्की, सफलता प्राप्त करने के लिए कुछ नए मौके, नए अवसर प्राप्त होंगे और इसकी प्रबल संभावना है कि उन मौक़ों के द्वारा ही आपका भविष्य पूरी तरह से मजबूत हो जाएगा। देखा जाए तो जो जातक लंबे समय से गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे थे, उन लोगों के लिए भी सूर्य महाराज का दसम भाव में गोचर करना अत्यंत ही श्रेष्ठ कहा जा सकता है। जी हाँ, अगर आप लंबे समय से गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और अभी वर्तमान समय में आपके जीवन में किसी अच्छे ग्रह की दशा और अंतर्दशा चल रही है और आपकी कुंडली में सरकारी नौकरी का योग है और जो ग्रह सरकारी नौकरी का योग बनाया हुआ है वह भी अभी एक्टिव होना चाहिए, चाहे दशा हो या फिर अंतर्दशा के रूप में, तो समझ जाइए अब आपको सरकारी नौकरी प्राप्त करने से कोई नहीं रोक सकता। सिर्फ सरकारी नौकरी ही नहीं बल्कि हर क्षेत्र में, चाहे आप प्राइवेट सेक्टर में कार्य करते हैं तो भी सूर्य महाराज का यह गोचर आपके लिए अत्यंत ही श्रेष्ठ और अद्भुत परिणाम देने वाला साबित होगा। आपको अपने करियर के हर क्षेत्र में इस समय विशेष तौर पर लाभ की प्राप्ति होगी, सफलता की प्राप्ति होगी, चाहे आप कुछ भी कार्य क्यों न कर रहे हो। आपको अपने कार्य स्थल पर उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। आपके बॉस के साथ, आपके पिता के साथ आपके तालमेल बेहतर बनेंगे। कहीं ना कहीं यह समय आपके जीवन में जो भी समस्याएं अभी तक आपको फेस करनी पड़ रही थी, समझ जाइए सूर्य देव की कृपा से उन तमाम प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। वहीं यह समय आपके जीवन में आपके इम्यून सिस्टम यानी कि आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी काफ़ी हद तक मजबूत बना देगा। सूर्यदेव की दृष्टि चतुर्थ भाव पर पड़ेगी, पूर्ण सप्तम दृष्टि। परिणाम स्वरूप यह आपकी माता की सेहत को भी ठीक रखेंगे। अगर आपकी माता को पुराने समय से कोई सेहत से संबंधित समस्या है तो समझ जाइए सूर्य की कृपा से इस समय उन्हें राहत की प्राप्ति होगी। वहीं भौतिक सुख सुविधाओं को लेकर के, जी हाँ, भूमि, भवन, मकान, वाहन, ये जितने भी भौतिक सुख सुविधाएं हैं इनमें आप निवेश कर सकते हैं, इनका सुख आपको प्राप्त होने वाला है। देखा जाए तो अगर आप अपनी माता के नाम पर कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं, कोई घर खरीदते हैं या फिर कोई वाहन खरीदते हैं तो समझ जाइए आपके लिए यह जो समय है अत्यंत ही श्रेष्ठ साबित होगा। जी हाँ, इससे आपको पूर्ण लाभ की प्राप्ति होगी। वहीं जो विद्यार्थी हैं यानी कि जो पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं उनके लिए भी सूर्य महाराज का यह गोचर लाभदायक ही कहा जा सकता है। कहीं ना कहीं आपके पंचम भाव का भी परिणाम मिलेगा। अतः संतान को उसके करियर के क्षेत्र में विशेष सफलता की प्राप्ति होगी और इस समय आपकी संतान को विशेष तौर पर मान सम्मान और प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी। यहाँ से सूर्य देव का प्रभाव कहीं ना कहीं आपके पूर्व के पुण्यों को भी जागृत कर देगा। परिणाम स्वरूप इस समय आपको थोड़े से ही मेहनत में बड़ी सफलता की प्राप्ति होगी। कहीं ना कहीं यह समय आपके लव लाइफ के दृष्टिकोण से जो बॉन्डिंग है उसे और ज़्यादा स्ट्रांग बनाने वाला साबित होगा। कहीं ना कहीं इस समय आपको विशेष तौर पर हर जगह एक नया विश्वास प्राप्त होने वाला है। लोगों के बीच आपकी विश्वसनीयता बढ़ेगी। कुल मिलाकर के देखा जाए तो आप सभी मेष राशि वालों के लिए सूर्य महाराज का मकर राशि में गोचर करना हर प्रकार से अत्यंत ही श्रेष्ठ और प्रॉफिटेबल साबित होगा। हर प्रकार से इस गोचर का लाभ उठाइए। हालांकि इस गोचर को और बेहतर बनाने के लिए आपको रोजाना आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है। साथ ही साथ रोजाना आप चंदन का, लाल चंदन का तिलक लगाइए और रविवार के दिन मजदूरों की, जी हाँ, जो लेवल, लेबर कैटेगरी के होते हैं ना व्यक्ति, उनको कुछ हेल्प कीजिए उनकी, चाहे किसी भी प्रकार से आप कर सकते हैं, चाहे धन के रूप में, तन के रूप में, मन के रूप में, किसी भी प्रकार से उनकी सहायता कीजिए। आपके लिए भुवन भास्कर का यह गोचर अत्यंत ही श्रेष्ठ साबित होगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में, तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।